अमित शाह पतनी सोनल शाह पर छिड़कते हैं जान अमित शाह गुजराती तो पतनी सोनल मराठी कैसे? क्या करती है सोनल शाह? कैसे कमाती हैं? चार गुना ज़ादा देश के ग्रह मंतरी अमित शाह जिनकी पहचान एक मंझे हुए राजनेता के तौर पर है जिन्हें राजनीती का चानक के कहा जाता है और जो प्रधारमंत्री नरेंद्र मोदी के बेहत करीबी कहे जाते है इनकी और नरेंद्र मोदी की पक्की दोस्ती उस जमाने से है जब वे दोनों ही सक्रिय राजनीती में बड़ा नाम नहीं हुआ करते थे ये दोनों साल 1982 में पहली बार मिले थे तब नरेंद्र मोदी संग के प्रचारक थे और अमित्र शाह कॉलेज स्टुडेंट हुआ करते थे अमित्र शाह एक संभ्रांत गुजराती व्यापारी परिवार से तालुग रखते थे छे बहनों में एकलोता भाई होने की वजह से ये परिवार में बड़े लाडरले भी रहे इनके मित्र नरेंद्र मोदी ने जहां समात सेवा के लिए खुद को ग्रहस्त जीवन से दूर कर लिया था तो वहीं इसके उलट अमित्शाह महस 23 साल की उम्र में ही शादी के बंधन में बंद गय थे अमित्शाह का दिल एक मराठी यूवती पर आ गया था जिनसे उन्हें पहली नजर का प्यार हुआ था और जिनसे उन्हें प्यार हुआ था उनका नाम था सोनल शाह जो देश के ग्रहमंत्री अमित्शाह के भी ग्रहमंत्री है यानि उनकी धर्म पतनी है सोनल शाह मूल रूप से महराज्ट के कोलहपूर से तालूग रखती हैं इन्होंने अपनी शिक्षा प्रिंसेस पदमराजे गर्ल्स हाई स्कूल से पूरी की थी इनके पती जहां राजनीतिक कामकाज में व्यस्त रहते हैं वही नहीं आध्यात्म, ट्रेवलिंग और शौपिंग में खास रूची रहती है आपको ये जानकर ताजिब होगा कि सोनल शाह अपने पती अमित्शाह से जादा धन्मान है इस बात का पता खुद अमित्शाह के उस हलफना में से मिलता है जो उन्होंने साल 2019 के चुनाव के दोरान अपनी संपत्तियों का ब्यूरत देते हुए सरवजनिकी थी उनके 2019 के एफिडवेट के मताबिक साल 2012 से 2019 के बीच उनकी संपत्ति में पूरे तीन गुना ज़ादा इजाफा हुआ है 2012 में अमित्शाह और इनकी बीवी सोनल शाह के कुल चल चल संपत्ति एक 11 करोड 89 लाग रुपे थी जो 2019 तक 38 करोड 81 लाग रुपे हो गई थी अमित्शाह को 23 करोड 45 लाग रुपे की संपत्ति पारिवारिक विरासत में मिली है इनकी पत्री सोनल शाह की आये की बात करें तो ये अपने पत्ती से लगभग 4 गुना ज़ादा कमाती है अमित्शाह वाइफ प्रोपर्टी रिपोर्ट्स की माने तो इस दमपत्ती की कुल साला ना आये 2 करोड 84 लाग रुपे है जिसमें अमित्शाह की अलग-अलग स्तृतों से होने वाली आये 53 लाग 90 हजार रुपे है जबकि इनकी पत्री की साला ना आये 2 करोड 30 लाग रुपे है हाला कि 2019 से अब तक इस आकड़े में कुछ बढ़ात या घटत भी संभाव है 31 मार्च 2021 को घोशित की गई संपत्ती की बियोरे के मताबिक इस दमपत्ती के पास 51 लाग रुपे के गहने भी है देश के ग्रहमंत्री अमित शाह के कंधों पर बड़ी जिम्मेदारिया है राजनितिक कामकाज में बेहत व्यस्त रहने की वजह से ये परिवार को कम समय दे पाते हैं ऐसे में इनकी पत्री सोनल शाह परिवार का पूरा दाई तो बखो भी निभाती है सोनल शाह को पती अमित शाह के साथ हर वक्त खड़ा पाया गया है ये उन्हें संबल देती रही है चाहे अमित शाह जीवन के कठिनाई भरे दोर से गुजरे या उन्होंने कुछ बड़ा अरजित कर लिया हो ये हर मौके पर डेट कर इनके साथ खड़ी रही इनका एक बेटा है जिनका नाम जैशा है वे वरतमान में BCCI में एक बड़ा पदभार सभाल रहे है इस खबर में फिलहालीत रहे बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है One India हिंदी के साथ